नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की हमारी 18 जनवरी 2021 और स्टार्ट करेंगे आज की आंसर राइटिंग। तो अभी तक हम पॉलिटी डिस्कस कर रहे हैं। पॉलिटी के अंदर में हमने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो basic historical underpinning, evolution, feature, amendment, significant provision, basic structure, इन सबको डिस्कस किया। उसके बाद में फंक्शन, रिस्पॉन्सिबिलिटी, यूनियन और स्टेट की क्या होती हैं उनके बारे में हमने डिस्कशन की। उसके बारे में फेडरल स्ट्रक्चर देख लिया, लोकल बॉडीज़ के बारे में देख लिया। फिर हमने सेपरेशन ऑफ पावर को ख़त्म किया, डिस्प्यूट रिड्रेसल मैकेनिज्म को ख़त्म किया, पार्लियामेंट और लेजिस्लेचर उनके स्ट्रक्चर, फंक्शनिंग, कंडक्ट, प्रिविलेजेस, इनके बारे में हमने डिस्कस किया। अब इसके बाद में हम आज स्टडी करने वाले हैं comparison of Indian constitutional scheme with other countries. तो ये वाला टॉपिक कवर करेंगे। उसके अलावा हमारे थोड़े से टॉपिक बचते हैं। एक आता है स्ट्रक्चर, ऑर्गेनाइजेशन, फंक्शनिंग, एग्जीक्यूटिव की। यह हमारा ऑलमोस्ट सेम है जो हमने पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर किया हुआ है, बस उसमें स्ट्रक्चर देखने हैं। उसके बाद आता है pressure group and formal and informal association. उसके बाद में आते हैं salient feature of representation of people act. उसके बाद में अपॉइंटमेंट करनी है वेरियस बॉडीज़ की। ये हम दोनों के टॉपिक सेम सेम आ जाते हैं। इसके अंदर में काफ़ी सारी हमें बीस पच्चीस बॉडीज़ को कवर करना पड़ेगा। और फिर उसके बाद में हमारा गवर्नेंस का सिलेबस स्टार्ट होता है और फिर हमारा आईआर का सिलेबस स्टार्ट होता है। आईआर का सिलेबस तो काफ़ी ईजी है, उसको तो आप एक वीक में भी कर सकते हो। अगर आपको कोई नॉलेज ना भी हो तो भी आईआर किया जा सकता है। ये वाला पॉलिटी और गवर्नेंस हमारा थोड़ा टिपिकल आता है। आईआर तो आप प्रीलिम के बाद में भी अगर आपके पास वन वीक है तो उसके अंदर आप कवर कर सकते हो बड़े आराम से। तो आज हम डिस्कस करेंगे comparison of Indian constitution scheme. इससे पहले क्वेश्चन नहीं, पहले के टाइम में क्वेश्चन नहीं आया करते थे, लेकिन अब लास्ट टू ईयर के अंदर में हमें क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं इस वाले टॉपिक से, और वो थोड़े टिपिकल काइंड के क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। तो इसमें हमें क्या कवर करना होता है, इसमें हमें बेसिकली कवर करना होता है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को कंपेयर करना है दूसरी कंट्री से। तो जैसे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के सोर्स कहाँ कहाँ से इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन लिया गया है वो क्वेश्चन आ सकता है, या कुछ बेसिक फीचर के बारे में, जैसे इंडिया का रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है, यूके का रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है। फिर हमारे लक्ष्मीकांत के अंदर में कुछ फीचर दिए गए हैं, जैसे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ब्लेंड है रिजिडिटी और फ्लेक्सिबिलिटी का, ठीक है। तो रिजिडिटी कहाँ की आ रही है, रिजिडिटी आ रही है यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन की, तो आपको पता होना चाहिए उसके बारे में। यूके का कॉन्स्टिट्यूशन फ्लेक्सिबल है। फिर फेडरल सिस्टम यूनिटरी बेसिस के ऊपर में, ये हमने कनाडा से लिया हुआ है। यूएस में हमारा कम्प्लीटली फेडरल सिस्टम देखने को मिलता है। तो वो कंपैरिजन, पार्लियामेंट्री फॉर्म, इंडिया की पार्लियामेंट्री फॉर्म जो कि यूके से ले ली गई है, इसमें इंडिया और यूके की पार्लियामेंट्री फॉर्म के अंदर में कंपैरिजन देखना। फिर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो सिंथेसिस है पार्लियामेंट्री सोवरेंटी और जुडिशियल सुप्रीमेसी। पार्लियामेंट्री सोवरेंटी आती है यूके की, जुडिशियल सुप्रीमेसी आती है यूएसए की, इन दोनों का मिक्सचर है, तो आपको इनके बारे में पता होना चाहिए। फिर इंटीग्रेटेड इंडिपेंडेंट जुडिशरी है हमारी, इंडिपेंडेंट जुडिशरी यूएसए और इंटीग्रेटेड जुडिशरी हमारी जो कि यूएस के अंदर इंटीग्रेटेड नहीं है। उसके अलावा इंडिया में फंडामेंटल राइट है, डीपीएसपी, इनका कंपैरिजन एक तरीके से आपको थोड़ा बहुत इनके बारे में पता होना चाहिए कि दूसरी कंट्री के अंदर में भी क्या इस टाइप के कोई प्रोविज़न है या नहीं।
ठीक है, वो पता होना चाहिए। फिर इंडिया का सेकुलरिज्म, दूसरी कंट्री का सेकुलरिज्म, इंडिया के अंदर में सब लोगों को वोट का अधिकार है, उसका थोड़ा सा कंपैरिजन। ये छोटे छोटे टॉपिक्स हैं। सिटीजनशिप इंडिया के अंदर कैसी है, यूएस के अंदर कैसी है, इमरजेंसी प्रोविज़न, गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर, फिर ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ जिसको यूएस में फॉलो करते हैं, प्रोसीजर एस्टेब्लिश जिसको इंडिया में फॉलो करते हैं, इम्पीचमेंट करनी है प्रेसिडेंट की, इलेक्शन होना है प्रेसिडेंट का, तो इसको कवर कैसे करते हैं। एक तो करंट अफेयर आप सर्च करते रहो, दूसरा इसके बेसिक कवर करने के लिए विजन आईएएस का मटीरियल आपको मिलेगा, ठीक है। विजन आईएएस के मटीरियल के अंदर में आपको ये सब चीज़ें मिल जाएंगी। अगर लेटेस्ट वाला आपको नहीं मिलता तो 2018 के अंदर में आपको ऑनलाइन फ्री पीडीएफ मिल जाएंगी 2018 की। वो वाली पीडीएफ जो है उसको डाउनलोड करो, उसमें से आप कॉन्स्टिट्यूशन वाला जो प्रोविजंस हैं इसके अंदर में बताए गए हैं कौन कौन से प्रोविज़न और वेरियस कंट्री से कंपेयर किया हुआ है, तो आप उनको वहाँ पे जाके देख सकते हो और उससे आपका काफ़ी हद तक काम बन जाएगा। हालांकि यहाँ पे काफ़ी टफ क्वेश्चन भी आ सकते हैं जैसे हमें देखने को मिल रहे हैं इस साल भी 2020 में, लेकिन टफ आएंगे तो सबके लिए टफ होंगे, उसके अंदर आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन बेसिक चीज़ें तो आपकी कवर होनी चाहिए इसके अंदर में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा जो क्वेश्चन है वो हमारे करंट इवेंट से रिलेटेड है। तो क्वेश्चन के अंदर बोला गया, Donald Trump has become the first president of United in the United State of America's history to be impeached twice by House of Representative. In the light compare Indian and American process of impeachment. तो इंडिया की जो इम्पीचमेंट की प्रोसेस है प्रेसिडेंट की, वो हमने यूएस से ली है, लेकिन उसमें कुछ डिफरेंसेस हैं, तो वो हमें डिस्कस करना है। अब यूपीएससी में आपको ऐसा नहीं बोलेंगे डोनाल्ड ट्रंप के नाम ले लिया या फर्स्ट बार इम्पीच किया, सेकंड बार इम्पीच किया। ये जर्नल स्टेटमेंट मैंने लिखी हुई है because current के अंदर न्यूज़ में है, उनकी स्टेटमेंट थोड़ी जर्नल काइंड की होंगी, वो टारगेट नहीं करेंगे किसी पर्टिकुलर इंडिविजुअल को। तो यहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप फर्स्ट प्रेसिडेंट बने जिनको दूसरी बार इम्पीच कर दिया गया। तो आपको प्रोसेस पता होनी चाहिए, प्लस कंपेयर करना है आपने इसको इंडिया से। तो क्या करोगे, अप्रोच रिसेंट इवेंट के बारे में बता दो, उसके बाद इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कहाँ से ये प्रोविज़न आया उसका सोर्स बताओ, फिर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का प्रोविज़न बताओ किससे इम्पीचमेंट की जाती है, फिर प्रोसेस के बारे में बताओ, प्रोसेस में डिफरेंसेस बताओ और फिर कंक्लूजन। तो फर्स्ट हम इंट्रोड्यूस करेंगे सेम इंट्रोडक्शन, डोनाल्ड ट्रंप को इम्पीच कर दिया गया, जैसे मैंने बोला इस टाइप का क्वेश्चन नहीं आएगा यूपीएससी में, बट हमने डाला हुआ है, तो इम्पीच कर दिया गया उसके बारे में। और इम्पीच इसीलिए किया गया क्योंकि रिसेंट के अंदर में आपने सुना ही होगा कि उनकी संसद के अंदर में जो हमारा जो बाइडन के नेक्स्ट प्रेसिडेंट आने वाले थे, उनकी जो जीत थी उसको सर्टिफाई किया जाना था संसद के द्वारा, और वहाँ पे अटैक कर दिया जाता है, एक तरीके का रिबेलियन क्रिएट किया जाता है डोनाल्ड ट्रंप के सपोर्टर के द्वारा। तो वो हमारे पास में इशू आता है उस कंटेक्स्ट के अंदर में इम्पीचमेंट, सेकेंड टाइम इम्पीचमेंट इनके ऊपर में चली हुई है। अब इसमें हमें क्या बताना है, इंडिया ने जो इम्पीचमेंट की प्रोसेस है वो यूएस से उधार ली हुई है, हमने यूएस से बोरो किया हुआ उसको, लेकिन इसमें कुछ हमारे डिफरेंसेस आते हैं, उसके बारे में हमें डिस्कशन करनी है। सबसे पहला रीज़न के अंदर में डिफरेंस आता है, यूएस के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में जो आपके इम्पीचमेंट की जाती है उसके लिए हमारे पास तीन रीज़न लिखे गए हैं। एक ट्रीजन, दूसरा ब्राइबरी, तीसरा कोई बड़ा crime, high crime of misdemeanour, मतलब कोई बड़ा सा ऐसा काम कर दिया जो कि प्रेसिडेंट के अगेंस्ट आ रहा है, जैसे अभी रिसेंट के अंदर रिबेलियन हुआ वो इसमें आ जाएगा, और ट्रीजन के चार्जेस, देशद्रोह के चार्जेस, ब्राइबरी वगैरह देना, वो सब। और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 61 में लिखा हुआ है वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, लेकिन वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन का क्या मतलब है इसको हमने डिफाइन नहीं किया है। तो ये हमारे पास प्रोविज़न आते हैं। अब इसके अंदर में प्रोसेस के बारे में हमें पता होना चाहिए। तो प्रोसेस में क्या करेंगे, फर्स्ट इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के लिए यहाँ पे treason, bribery, other high crime of misdemeanour, उसके लिए यूएस के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में इम्पीचमेंट की प्रोसीडिंग स्टार्ट की जाती हैं। तो फर्स्ट चीज़ हमने यहाँ पे देख ली। दूसरा, इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में जो इम्पीचमेंट की प्रोसीडिंग है वो राज्यसभा में भी चल सकती है, लोकसभा के अंदर में भी। यहाँ पे वो इनके lower house, Lok Sabha, house of representative जिसको बोलते हैं, वहाँ पे चलती हैं। तो वहाँ पे इसके चार्जेस को किसी पर्टिकुलर इनके एमपी के द्वारा, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के द्वारा बोला जाएगा कि हम रिजोल्यूशन पास करेंगे, और अगर उस रिजोल्यूशन को 51% लोगों के द्वारा सपोर्ट किया जाता है, मीन सिंपल मेजोरिटी से सपोर्ट किया जाता है, तो माना जाता है प्रेसिडेंट इम्पीच हो गया। मीन्स ये बोल दिया जाता है, एक्चुअल में हुआ नहीं, तभी बोला जा रहा है प्रेसिडेंट ट्रंप हमारा सेकंड टाइम जो था इम्पीच हो गए। जैसे ही हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव से पास होगा रिजोल्यूशन, उसका मतलब वो इम्पीच हो गया। एक्चुअल में नॉर्मल इम्पीच होने का मतलब तो ये होगा कि उनको हटा दिया जाएगा अपनी पोस्ट से, बट इसका मतलब सिंपल आ रहा है कि प्रोसीडिंग ट्रायल के लिए चला गया, ठीक है। अब वो मतलब जिस तरीके से कोर्ट के अंदर केस चलता है वैसा केस चलेगा। इंडिया के केस के अंदर में वन फोर्थ मेंबर की आवश्यकता है, यहाँ पे एक मेंबर कर सकता है स्टार्ट, यहाँ पे वन फोर्थ मेंबर की आवश्यकता है रिजोल्यूशन को फ्रेम करने के लिए। जैसे ही आप रिजोल्यूशन फ्रेम करोगे, चौदह दिन एडवांस के अंदर में आप प्रेसिडेंट को नोटिस दोगे कि इस टाइप की चीज़ें आपके खिलाफ में की जा रही हैं। उसके अलावा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ये हमने देख लिया वन फोर्थ, यहाँ पे फिफ्टी वन मेजोरिटी। अब अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन में फिफ्टी वन से पास होके गया ये सेनेट के अंदर में। सेनेट के अंदर में जैसे हमारे पास कोर्ट्स के अंदर में प्रोसीडिंग होती है, वैसे ही सेनेट के अंदर प्रोसीडिंग होती है, जिसको chief justice of America America के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के द्वारा हेड किया जाता है। और उसके अंदर में जो डोनाल्ड ट्रंप हैं वो अपने लॉयर वगैरह अपॉइंट कर सकते हैं, और सेनेट जो है वो एज अ ज्यूरी एक्ट करेंगे सेनेटर। उसके बाद में वो वोटिंग करेंगे और टू थर्ड मेजोरिटी से वोटिंग पास होनी चाहिए। अगर टू थर्ड से पास हो गई तो ऑब्वियस सी बात है वो इम्पीच हो जाएगा। इंडिया के केस के अंदर में एक हाउस के अंदर में जाएगा, वहाँ पे टू थर्ड मेजोरिटी पास करेगी, उसके बाद सेकेंड हाउस के अंदर में भी टू थर्ड मेजोरिटी उसको पास करेगी और उसके बाद में इम्पीच माना जाएगा प्रेसिडेंट को। तो ये आती है प्रोसेस, इसमें डिफरेंसेस। अब अगर यहाँ पे कुछ और बातें कंक्लूजन में आपने लिखनी हो तो आप बता सकते हो, तीन प्रेसिडेंट को इम्पीच किया गया है यूएस की हिस्ट्री के अंदर।
तो नाम है उनके बिल क्लिंटन, फिर एंड्रयू जॉनसन, अब और ट्रंप। तो इसके अंदर में आपको नाम ना याद हो कोई बात नहीं है, ऐसा स्पेसिफिक क्वेश्चन कि कौन कौन से प्रेसिडेंट इम्पीच किए गए, ये कोई क्वेश्चन नहीं है ना प्रीलिम के लिए ना मेंस के लिए, आ, लेकिन आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए इसके बारे में, ठीक है, कि इन सबको इम्पीच किया गया था। इम्पीच करने का मतलब इनको पहले वाले हाउस ने इम्पीच कर दिया गया था, दूसरे हाउस में प्रोसीडिंग गई थी, लेकिन उसके बाद में एक्यूट कर दिया गया, मतलब किसी को भी कंप्लीट तरीके से इम्पीच नहीं किया गया यूएस के अंदर में। इंडिया के केस में तो कभी प्रोसीडिंग स्टार्ट ही नहीं हुई, ये फैक्ट इंपॉर्टेंट है हमारे प्रीलिम के लिए। तो ये बात ध्यान रखनी कि इंडिया के प्रेसिडेंट ने किसी को इम्पीचमेंट ही नहीं हुई इंडिया के केस में। यूएस के अंदर में तो किसी को रिमूव नहीं किया गया, लेकिन इंडिया के केस में तो इम्पीचमेंट की प्रोसीडिंग स्टार्ट नहीं हुई। तो ये सब इन्फॉर्मेशन के साथ में कंक्लूड करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे इसी टॉपिक के ऊपर में हम एक और क्वेश्चन देखेंगे। तो तब तक जो मैंने आपको सोर्स बताया आप वहाँ से इसको कवर कर सकते हो। अगर अभी समय नहीं भी है तो वीडियो देख सकते हो, साथ में सेव करके रख लो कि कौन सा सेक्शन कवर किया जा रहा है, उसके बाद में इनको कवर कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.